नमस्कार, मैं हूँ जोती अरोडा, आपकी एस्ट्रोलजर और फैंक्शुई मास्टर दिपावली के तिवहार का भारत में बहुत मैत हुआ है, हिंदू का सबसे बड़ा पर है दिपावली दिपावली के दिन मा लक्ष्मी और गडेश का पूजन करना बहुत ही ज़्यादा शुप माना जाता है ऐसे में कुबेर की भी पूजा की जाती है, तो दिपावली के दिन पूजा एक खास मुहुरत में की जाए, तो हमेशा इसके शुपफल मिलते है दिपावली शुरू हो रही है कार्थिक मास की अमावस तिथी 12 नवंबर को 2 बच कर 44 मिनट पर और इसका समापन होगा 13 नवंबर कर 2 बच कर 56 मिनट पर तो अब पूजा का मुहुरत मैं आपको बताती हूँ, तो पूजा का मुहुरत होगा 12 नवंबर से शुरू पांच बच कर 38 मिनट से शुरू होगा और सात बच कर 35 मिनट पर रहने वाला है तो रिश्वकाल की भी मैं बात कर लेती हूँ तो श्याम पांच बचकर 49 मिनट से लेकर 7 बचकर 35 मिनट तक रहने वाला है तो चोगडिया पूजा मूरत की भी बात कर ली जाए तो शुब चोगडिया 12 नमंबर को दोपहर 1 बचकर 26 मिनट से 2 बचकर 46 मिनट तक रहने वाला है तो आप इनी महुरतों को ध्यान में रखते हुए अपने दिपावली पूजन का पूरा अर्रेंजमेंट करें और पूरी विदी विदान से मालक्षमी गणेश जी और कुबेर जी का पूजा बहुत ही भक्ती भाव से करें तो दिपावली आपके लिए काफी शुब रहेगी आपको दिपावली की धेरो शुब कामने नमस्कार